मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 26 May 2021 का दिन Tula Rashi वालों के लिए कैसा बीतेगा। आने वाले समय में Tula Rashi वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके आर्थिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। मित्रों, आप में से जो भी जातक आने वाले समय में पैसों का निवेश करना चाहते हैं तो निवेश के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है, तो आने वाले समय में निवेश करने से आपको बचना चाहिए, अन्यथा आने वाले समय में पैसों की परेशानी का सामना आपको करना होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो आने वाले समय में आपका पारिवारिक जीवन सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने घर परिवार में कोई भी परिवर्तन, कोई भी बदलाव करना चाहते हैं तो आने वाले समय में परिवर्तन करने से आपको बचना चाहिए, अन्यथा आने वाले समय में आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा खराब होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, तो आने वाले समय में आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के क्षेत्र में आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में मेहनत परिश्रम करते हैं तो आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा एवं आपके पढ़ाई लिखाई में आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है सात यानी कि सेवन। आपके लिए भाग्यशाली रंग है हरा एवं फिरोजी। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको अपने इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दें। धन्यवाद।